हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों मैं आपको पढ़ा रहा था जापान का भूगोल और मैंने बताया था जापान का भूगोल मैं टॉपिक वाइज पढ़ाऊंगा, यानी टॉपिक के माध्यम से पूरा जापान आपको पढ़ाऊंगा। तो अभी तक मैंने दो वीडियो बनाया है जापान के भूगोल पर। एक वीडियो है जिसमें मैंने जापान का इंट्रोडक्शन दिया था, आपको सामान्य परिचय बताया था कि जापान कहाँ स्थित है, कौन-कौन से द्वीप महत्वपूर्ण हैं, ये सारी चीज़ें मैंने डिस्कस की पहले वाले वीडियो में। दूसरे वाले वीडियो में मैंने आपको जापान के भौतिक प्रदेश के बारे में बताया। ओके, आज का जो वीडियो है इसमें हम लोग देखेंगे जापान की जलवायु। जापान की जलवायु कैसी है और वहाँ की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों को देखेंगे। ओके, तो जापान की जलवायु काफ़ी महत्वपूर्ण है और यहाँ से क्वेश्चन लॉन्ग में भी पूछे जाते हैं, शॉर्ट में पूछे जाते हैं। जैसे आपसे पूछ लिया जापान की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों को लिखिए, 500 शब्दों में पूछ लिया तो आपको लिखना पड़ेगा ना, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए हम देखते हैं, बहुत आसान है और जहाँ ज़रूरी होगा वहाँ मैं मैप लगाने का प्रयास करूँगा, या फिर आप मैप खोल के बैठिए तो ज़्यादा सही रहेगा। तो देखिए, जलवायु की बात करें तो जापान की जलवायु कही जाती है कि मानसूनी है। कैसी? मानसूनी जलवायु। और यही कारण है कि शीत ऋतु में जापान के चारों ओर से समुद्र से घिरे होने के कारण तापमान अधिक गिर नहीं पाता। अब थोड़ा आप समझिए, आपने पढ़ा होगा, मैं मैप लगा देता हूँ, आपने पढ़ा होगा कि जो क्षेत्र या जो शहर स्थान समुद्र के किनारे स्थित होते हैं वहाँ जलवायु लगभग मानसूनी होती है, मतलब ना तो वहाँ ज़्यादा ठंडी पड़ती है ना तो ज़्यादा गर्मी। समुद्र के किनारे स्थित होने के कारण वहाँ पर ठंडी गर्मी लगभग समान रहती है, मतलब ज़्यादा कोई कुछ नहीं पड़ता है। आपको एक अच्छा अनुभव वहाँ पर मिलेगा। जैसे अपने यहाँ देख लीजिए, मुंबई, हैदराबाद, चेन्नई, बेंगलोर, ये सब समुद्र के किनारे स्थित है दक्षिण भारत में, इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंडी या बहुत ज़्यादा गर्मी का आभास नहीं होता। तो ऐसे ही जापान की स्थिति है। जापान यहाँ पर मैप में देखिए, ऊपर ओखोटस्क सागर है, पूरब में प्रशांत महासागर, पश्चिम में जापान सागर और दक्षिण में अगर आप देखेंगे तो पूर्वी चीन सागर है। तो चूँकि चारों ओर समुद्र और महासागरों से घिरा है जापान, इसलिए ये जापान की जो जलवायु है मानसूनी है, मतलब ना तो ज़्यादा ठंडी जलवायु है ना तो ज़्यादा गर्म जलवायु है। ओके, चूँकि ये चारों तरफ समुद्र से घिरा हुआ है इसलिए। तो जैसे भारत की जलवायु मानसूनी है वैसे अब बात करते हैं जापान की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक। तो कुछ कारक मैं बताऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं लॉन्ग में। पहला है जापान का विखंडित द्वीपीय आकार। आप जानते हैं और मैंने पहले वीडियो में बताया भी कि जापान अनेक छोटे बड़े द्वीपों से मिलकर बना है, मतलब छोटे बड़े द्वीप बहुत सारे हैं उसमें, जिसमें चार बड़े हैं, आपको मैंने बताया था, होकाइडो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू। ये चार बड़े द्वीप हैं, बाकी छोटे-छोटे बहुत सारे हैं, लगभग चार हज़ार के करीब। तो ये जापान की जलवायु पर प्रभाव डालते हैं, अपना प्रभावित करते हैं उसको। जापान की जलवायु पर जापान के द्वीपीय स्वभाव का प्रभाव अधिक पड़ता है। ये द्वीप ना तो शीत ऋतु में अधिक शीतल और ना तो ग्रीष्म ऋतु में अधिक उष्ण हो पाते हैं। यद्यपि जापान सागर का विस्तार कम है, फिर भी यह जापान की जलवायु को प्रभावित करता है। मैंने बताया जापान सागर जो है या प्रशांत महासागर पूरब में, उत्तर में ओखोटस्क सागर, ये सारे सागर मिलकर जापान की जलवायु को मानसूनी जलवायु बना देते हैं। ना तो ज़्यादा ठंडी पड़ती है, ना तो ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो पहला है जापान का विखंडित द्वीपीय आकार। ओके, चूँकि द्वीप टूटे हुए हैं तो बीच-बीच में सागरों का विस्तार है। ओके, द्वीप एक दूसरे से अलग हैं, तो इसलिए ना तो ज़्यादा ठंडी ना तो ज़्यादा गर्मी पड़ती है। अब दूसरा पॉइंट है धाराओं का प्रभाव। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, फिर आपको मैं इसको पढ़ाता हूँ। ओके, तब आपको समझ में आएगा। देखिए आप मैप में देखिए, मैप लगा देता हूँ। देखिए उत्तर से आती है ठंडी जलधारा, जिसको बोलते हैं ओयोसियो की जलधारा, ओयोसियो की जलधारा। और दक्षिण से आती है किरोसियो की जलधारा, जो कि गर्म जलधारा है। तो ये दोनों जलधाराएं जब मिलती हैं आपस में तो एक कुहासा उत्पन्न होता है, मतलब धुंध, जिसमें कुछ दिखाई ना दे। और ये आती हैं तो ये अपना प्रभाव भी डालती हैं। अब जो ठंडी जलधारा उत्तर से आ रही वो आएगी तो ठंड बढ़ाएगी, और दक्षिण वाली जो जलधारा है, गर्म जलधारा, वो जहाँ जाएगी गर्मी बढ़ा देगी, क्योंकि वो गर्म जलधारा है। ओके, तो ये भी प्रभाव डालती हैं जलवायु पर। अब यहाँ पर आप इसको पढ़िए, जापान की जलवायु पर क्यूरोसियो की गर्म और ओयोसियो की शीतल समुद्री धाराओं का गहरा प्रभाव पड़ता है। क्यूरोसियो धारा दक्षिण के गर्म जल को बहाकर प्रशांत तट के सहारे ले जाती है। इस धारा का जल प्रवाह जिन जिन स्थानों से होता है वहाँ का तापक्रम बढ़ जाता है। चूँकि जो क्यूरोसियो की जलधारा है एक गर्म जलधारा है, तो ये जहाँ जहाँ जाती है वहाँ का तापमान बढ़ा देती है।
जापान सागरीय तल इस धारा से कम प्रभावित होता है क्योंकि जापान सागर की ओर क्यूरोशियो की धारा अत्यंत क्षीण होती है। ओके, मतलब जापान सागर की ओर जाते जाते क्यूरोशियो की धारा कमज़ोर हो जाती है, इसलिए वहाँ इसका प्रभाव कम पड़ता है। इसके अतिरिक्त ओयोशियो की ठंडी जलधारा उत्तर से दक्षिण प्रवाहित होती है, यानी उत्तर से आती है और होकाइडो टोहोकू के पूर्वी तटों को अत्यंत शीतल बना देती है। यहाँ पर आप देखिए होकाइडो और तोहोकू इसके पूर्वी तटों को ठंडा कर देती है। जिस स्थान पर ये दोनों धाराएं एक दूसरे से मिलती हैं वहाँ पर घना कोहरा छा जाता है, पड़ता है, बहुत ज़्यादा कोहरा हो जाता है, क्योंकि जब गर्म और ठंडी चीज़ें मिलती हैं तो कुछ कुहासा टाइप का उत्पन्न होता है। जैसे इसमें ठंडी में बाहर का तापमान ठंडा होता है और हमारे अंदर का तापमान गर्म होता है, तो जब हम मुंह खोलते हैं तो मुंह से गर्मी निकलती है और बाहर का मौसम ठंडा है तो गर्मी ठंडी टकराती है तो क्या धुआं टाइप का उत्पन्न होता है ना। आप कहते हैं हमारे मुंह से भाप निकल रहा है, भाप निकल रहा है, ऐसा बोलते हैं नहीं, तो ये इसी कारण होता है। अब ये जो तीसरा पॉइंट है इसको आपको समझना है, समझने वाला पॉइंट है। उच्चावच का प्रभाव भी पड़ता है। देखिए कहीं मैदान है, कहीं पर्वतीय भाग है जापान में, तो उसका भी प्रभाव पड़ता है। उच्चावच का मतलब पठार, मैदान, पहाड़, इन सब का प्रभाव पड़ता है और जो हवाएं चलती हैं उनका भी प्रभाव पड़ता है। तो इस पॉइंट को ध्यान से समझना। देखिए दो प्रकार की हवाएं चलती हैं, पहले मैप आप मैं आपको समझा देता हूँ। ये मैप लीजिए, यहाँ पर देखिए, तो ये वाला जो है इधर का साइड, इधर का यानी कि पश्चिम का जो साइड है, ये है जापान सागर तट, क्योंकि इधर जापान सागर है तो इसको बोलते हैं जापान सागर तट। और पूरब में देखेंगे जो प्रशांत महासागर से जापान का तट लगता है उसको बोलते हैं प्रशांत तटीय प्रदेश, यानी प्रशांत महासागर से जो लगा हुआ जापान का प्रदेश है उसको बोलते हैं प्रशांत तटीय प्रदेश। अब देखिए दो प्रकार की हवाएं चलती हैं। एक तो हवाएं चलती हैं ग्रीष्म ऋतु में। ग्रीष्म ऋतु में हवाएं कहाँ से कहाँ से चलती हैं? प्रशांत महासागर से, यानी दक्षिणी पूर्वी हवाएं चलती हैं प्रशांत महासागर से। तो जब ये दक्षिणी पूर्वी हवाएं चलती हैं तो ये प्रशांत महासागर तटीय प्रदेश में वर्षा करा देती हैं, लेकिन पश्चिम में जब पहुंचती हैं यानी जापान सागर तट पर जब पहुंचती हैं यहाँ पर, तो वर्षा नहीं हो पाता क्योंकि वो वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ जाता है। मतलब वृष्टि छाया प्रदेश यानी पहाड़ के पीछे वाला भाग जहाँ पर वर्षा ना हो पाए, क्योंकि बीच बीच में पहाड़ हैं इसलिए वर्षा इधर ही हो जाती है, प्रशांत तटीय प्रदेशों में वर्षा हो जाती है और जापान सागर तट में वर्षा नहीं हो पाती है क्योंकि वो वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है। ये ग्रीष्म ऋतु की बात है। अब शीत ऋतु में क्या होता है? शीत ऋतु में उल्टा होता है। शीत ऋतु में हवाएं किधर से किधर चलती हैं?
शीत ऋतु में मध्य एशिया से हवाएं चलती हैं, यानी कि रसिया से हवाएं चलती हैं जो ठंडी हवाएं होती हैं। और जब ये हवाएं चलती हैं तो पहले तो शुष्क रहती हैं, बहुत ठंडी रहती हैं, लेकिन जब ये जापान सागर को पार करती हैं तो ये नमी धारण कर लेती हैं और जापान सागर तटीय प्रदेश में वर्षा करा देती हैं। और प्रशांत जो प्रशांत तटीय प्रदेश है वो वृष्टि छाया में प्रदेश में पड़ता है और वहाँ पर वर्षा नहीं हो पाती है। समझिए, शीत ऋतु में कहाँ वर्षा होता है? जापान सागर तटीय प्रदेश में। जबकि शुष्क कौन रहता है? प्रशांत महासागर तटीय प्रदेश शुष्क रहता है, ये वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है, यहाँ वर्षा नहीं हो पाती है। और ग्रीष्म ऋतु में इसका उल्टा होता है, क्योंकि ग्रीष्म ऋतु में हवाएं कहाँ से कहाँ चलती हैं? दक्षिणी पूर्वी हवाएं समुद्र से चलती हैं, यानी प्रशांत महासागर से चलती हैं जापान की ओर। तो ये प्रशांत तटीय प्रदेशों में वर्षा कराती हैं और जापान तटीय प्रदेश, जापान सागर तटीय प्रदेश शुष्क रहता है। दोनों को ध्यान से देखिए, अब इसको पढ़िए तब आपको समझ में आएगा। जापान में उत्तर पूरब से दक्षिण पश्चिम की उच्चावच की आकृति जापान सागर तटीय प्रदेश को महाद्वीपीय प्रभाव से वंचित रखती है। ग्रीष्म ऋतु में, अब देखिए ग्रीष्म ऋतु की बात कर रहा है, ग्रीष्म ऋतु में जापान सागर का तटीय प्रदेश प्रशांत तटीय प्रदेशों की तुलना में शुष्क रहता है। यानी ग्रीष्म ऋतु में कौन शुष्क रहता है? जापान सागर का तटीय प्रदेश, क्योंकि जापान सागर का तटीय प्रदेश दक्षिणी पूर्वी हवाओं के वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है। मैंने आपको बताया था कि जो हवाएं दक्षिणी पूर्वी आती हैं वो सारा वर्षा कहाँ करा देती हैं? प्रशांत तटीय प्रदेशों में। और जापान सागर तट पर वर्षा होता ही नहीं, इसलिए वो शुष्क रहता है। होक्काइडो में उच्च पर्वतीय अवरोध न होने के कारण समुद्री प्रभाव नगण्य रहता है। प्रशांत तटीय भाग दक्षिणी पूर्वी हवाओं द्वारा, देखिए प्रशांत तटीय भाग दक्षिणी पूर्वी हवाओं द्वारा ग्रीष्म ऋतु में अपेक्षाकृत उष्ण एवं नम नम रहता है, मतलब वर्षा होती है वहाँ पर। शीत ऋतु में क्या होता है कि उत्तर पश्चिमी हवाओं की वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है। शीत ऋतु में क्या हो जाता है, उत्तर पश्चिमी की जो हवाएं आती हैं, यानी जो मध्य एशिया से, रूस से हवाएं आती हैं, वो सारा वर्षा कहाँ करा देती हैं? सारा वर्षा जापान सागर तटीय प्रदेश में करा देती हैं और इसलिए जो प्रशांत तटीय प्रदेश है वो वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है। फरवरी में छः डिग्री सेंटीग्रेड की समताप रेखा क्यूशू से टोक्यो तक प्रशांत तट से होकर गुजरती है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने क्या बताया। चौथा पॉइंट है अक्षांशीय प्रभाव। जापान का देशांतरीय विस्तार कम है। आप देखेंगे तो जापान बहुत पतला है, मतलब अक्षांशीय विस्तार बहुत कम है, लेकिन अक्षांशीय विस्तार अधिक, यहाँ पर विस्तार होगा। ओके, अक्षांशीय विस्तार अधिक है, अतः जापान से ज्यों-ज्यों उत्तर जाते हैं त्यों-त्यों तापमान गिरता जाता है। उत्तर में जाएंगे, मैंने बताया था कि उत्तर से ही ठंडी जलधारा आती है, यानी कि उत्तर में ठंड पड़ती है, क्योंकि हम ध्रुवीय तरफ जाएंगे, जब ध्रुव की तरफ जाएंगे, उत्तरी ध्रुव की तरफ जाएंगे या दक्षिणी ध्रुव की तरफ जाएंगे तो ठंड बढ़ेगा। तो जब हम जापान में उत्तर से सॉरी दक्षिण से जो जो उत्तर जाते हैं त्यों त्यों तापमान गिरता जाता है, मतलब ठंडी बढ़ती जाती है। दक्षिण भाग में स्थित कागोशिमा, कागोशिमा का शीतकालीन तापमान सात डिग्री सेंटीग्रेड पाया जाता है, जबकि उत्तर में होक्काइडो के साप्पोरो का तापमान माइनस छः डिग्री सेंटीग्रेड पाया जाता है। देखिए उत्तर में ठंडी है इसलिए वहाँ पर जो तापमान है वो माइनस छः डिग्री सेल्सियस है, जबकि दक्षिण में सात डिग्री सेल्सियस प्लस में है। इसी भांति कागोशिमा का ग्रीष्मकालीन तापमान सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड और साप्पोरो का तापमान इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड पाया जाता है। यहाँ पर सप्पोरो होगा, सा आधप्पा फिर पो रो, सप्पोरो। थोड़ा मिस्टेक हो जाता है तो उसको आप टाइपिंग में मिस्टेक हो जाता है उसको आप सही कर लीजिए। अब देखिए समुद्री प्रभाव, मैंने अभी थोड़ा बहुत आपको बताया था कि दो तरह की हवाएं चलती हैं, एक तो उत्तर पश्चिम से आती हैं जो जापान सागर तटीय प्रदेश में वर्षा कराती हैं, और एक होता है दक्षिण पूर्वी से। तो दक्षिण पूर्वी से जो हवाएं चलती हैं वो प्रशांत महासागर तटीय प्रदेश में वर्षा कराती हैं। तो पढ़िए, जापान चारों ओर समुद्र से घिरा है। पश्चिम में जापान सागर, पूर्व में प्रशांत महासागर के कारण जापान की जलवायु अत्यधिक प्रभावित होती है। शीतकालीन यानी ठंडी यानी शीत ऋतु में उत्तरी पश्चिमी साइबेरियाई, साइबेरियाई यानी रूस से चलने वाली हवाएं, मैंने अभी बताया आपको, उत्तरी पश्चिमी साइबेरियाई हवाएं यद्यपि शीतल होती हैं, परंतु जब ये जापान सागर को पार करती हैं तो जापान की मध्यवर्ती पर्वतमाला से टकराकर पश्चिमी तट पर वर्षा कर, कराती हैं। इसी भांति दक्षिणी पूर्वी हवाओं के द्वारा प्रशांत तट पर वर्षा होता है। दक्षिणी पूर्वी हवाएं जब ग्रीष्म ऋतु में चलती हैं तो ये प्रशांत तटीय प्रदेश में वर्षा कराती हैं और उस समय जापान सागर तटीय प्रदेश शुष्क रहता है। और इसका विपरीत शीत ऋतु में होता है, यानी शीत ऋतु में मध्य एशिया से हवाएं चलती हैं, यानी साइबेरियाई क्षेत्र से हवाएं चलती हैं, तो जापान सागर में जब पहुंचती हैं तो वहाँ से नमी धारण करके जापान सागर तट पर वर्षा करा देती हैं और जो प्रशांत सागर तट है वो शुष्क रहता है। अब एक और है यहाँ पर टाइफून। टाइफून भी बहुत ज़्यादा आते हैं जापान में, चक्रवात। तो ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं जो प्रायः ग्रीष्म ऋतु में चलते हैं। यहाँ देखिए टाइपिंग मिस्टेक है। ये मौसम में एकाएक परिवर्तन ला देते हैं। इनकी संख्या जुलाई से नवंबर के मध्य औसतन बीस होती है, बहुत ज़्यादा। एक वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में इकतीस और उन्नीस सौ साठ में पंद्रह टाइफून आए थे। अतः यह स्पष्ट है कि प्रत्येक वर्ष इनकी संख्या में परिवर्तन होता रहता है। सितंबर उन्नीस सौ चौंसठ में विल्डा नामक टाइफून प्रसिद्ध है, जिसके मध्य में वायुदाब नौ सौ सत्तर मिलीबार पहुंच गया था। इस टाइफून इस टाइफून में चलने वाली हवाएं एक सौ सत्तर नॉट से अधिक तीव्र थीं। ये जापान की जलवायु को बहुत अधिक प्रभावित करते हैं। देखिए कहीं मिस्टेक है, प्रसिद्ध यहाँ पर मिस्टेक है थोड़ा सा, तो ये आप सुधार लीजिए। तो ये जो टाइफून था ये भी काफ़ी प्रभावित करता है जापान की जलवायु को।
तो बस कुछ खास नहीं, ये मैंने इतना पॉइंट आपको बताया। आप इसको याद कीजिए, समझिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करना। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लेना।